नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय में निकली हुई बम्पर भर्ती के बारे में। तो दोस्तों वैकेंसी के आपके आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों ही इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। वैकेंसी के लिए कौन कौन सी पोस्ट आपकी रहेगी, आवेदन कैसे करना पड़ेगा, पूरा डिटेल में आपको वैकेंसी का आवेदन भी करके बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसी के बारे में सारी अपडेट जानने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी रहने वाली है। वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे बिना किसी देरी के करते हैं दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों Ministry of defence के बारे में आपको सारी अपडेट दे देते हैं। ग्रुप सी के पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। टोटल मिला के दस हज़ार दो सौ पच्चीस पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। वैकेंसी के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना पड़ेगा, इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसेस पूरा डिटेल में जान लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे पोस्ट का नाम। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि आप स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। Lower divisional clerk, upper divisional clerk, सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर के पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। वैकेंसी के लिए जो पद रहेंगे टोटल मिला के दस हज़ार दो सौ पच्चीस पद आपके रहने वाले हैं। दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं, ओनली एक स्टेट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। मल्टीपल फॉर्म अगर आप फिल करोगे तो आपका यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर मेरिट लिस्ट की बात की जाए तो आपकी स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। पे स्केल के दोस्तों हम देख लेते हैं, यहाँ पे स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के लिए लेवल फोर का पे स्केल रहेगा। पच्चीस हज़ार से लेकर के यहाँ पे इक्यासी हज़ार पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। अपर डिविजनल क्लर्क की अगर बात करें तो इसके लिए भी आपको यहाँ पे पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी दी जाएगी। एलडीसी की पोस्ट के लिए लेवल टू का आपका पे स्केल रहेगा उन्नीस हज़ार से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये। सफाई वाला लेवल वन का अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, मैसेंजर लेवल वन अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ और हेल्पर के पोस्ट के लिए भी अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपका पे स्केल रहने वाला है। दोस्तों इसके बाद में हम बात करेंगे एज लिमिट का क्राइटेरिया। तो आपको बता दूं कि स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए अठारह से सत्ताईस साल, यूडीसी की पोस्ट के लिए अठारह से सत्ताईस साल, एलडीसी के पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल, सफाई वाला के लिए अठारह से चालीस साल, मैसेंजर के पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल और लास्ट में हम बात करेंगे हेल्पर के पोस्ट के लिए, तो उसके लिए यहाँ पे अठारह से पैंतालीस साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है। अप्लाई करने का मोड आपका ऑफलाइन रहने वाला है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी दस हज़ार दो सौ पच्चीस पदों पर आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको बता दूं कि यहाँ पे इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो भी है बारहवीं पास और दसवीं पास आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है। इसके अलावा अदर क्वालिफिकेशंस को देखने के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आपको विजिट करना पड़ेगा। दोस्तों अगर एप्लीकेशन फीस की हम बात करें तो आपके नोटिफिकेशन में स्पेसिफाइड नहीं की गई है। जैसे ही आप फॉर्म आवेदन करोगे उसमें आपके यहाँ पे पोस्ट वाइज अलग अलग आपके एप्लीकेशन फीस बताई गई है, तो उसी टाइम आपको यहाँ पे पता पड़ जाएगी कि कितनी आपकी फीस रहने वाली है। इसके अलावा आवेदन कैसे करना पड़ेगा आपको बता दूं कि आपकी स्टार्टिंग डेट रहने वाली इक्कीस मार्च और लास्ट डेट आपके यहाँ पे इक्कीस दिन के अंदर अंदर आपको आवेदन करना पड़ेगा। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है इक्कीस मार्च से आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट और इंटरव्यू के बेसिस पे आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि आपको बाद में नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आवेदन करते टाइम आपको वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको देना पड़ेगा। ये आपका पूरा प्रोसेस रहने वाला है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।